अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे ढाबा स्टाइल sev tamata की रेसिपी। वीडियो को पूरा देखिए, इसमें मैंने क्या टिप्स एंड ट्रिक्स बताई है जिसके ज़रिए ये बिल्कुल ढाबा स्टाइल टेस्ट करती है। तो चलिए देखते हैं कि हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। इसके लिए हम एक बड़ा प्याज लेंगे चॉप किया हुआ, एक टमाटर है छोटा चॉप किया हुआ, एक चमचा अदरक लहसुन का पेस्ट है, एक हरी मिर्ची है। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक आधा चमचा नमक ले लिया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। आधा चमचा धनिया पाउडर, पाव चमचा हल्दी और आधा चमचा गरम मसाला पाउडर। यहाँ पर मैं लाल मिर्ची का इस्तेमाल नहीं कर रही बिकॉज़ ये सेव काफ़ी स्पाइसी होती है। अगर आप और स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो और रेड चिली पाउडर ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इस तरीके की सेव ले ली है और ये यहाँ पर मैंने आधा कप दूध ले ली हूँ। हाँ फ्रेंड्स, हम इसको दूध में बनाने वाले हैं। मैं आपको बताती हूँ कि आपको कैसे बनाना है। तो सबसे पहले एक पैन ले लेंगे, उसमें हम डालेंगे एक बड़ा चमचा भरकर तेल। उसमें हम तेल गर्म हो जाए तो हम डाल देंगे प्याज। किसी भी रेसिपी को अगर आपको ढाबा स्टाइल बनाना है तो उसका सबसे मेन एक टिप ये होती है कि आपको इसको हाई फ्लेम पर कुक करना है। लेकिन हम यूजुअली इतना हाई फ्लेम पर कुक नहीं करते, तो जिस स्टेप को आप हाई फ्लेम पर कर सकते हैं उसको मोस्टली ट्राई कीजिएगा हाई फ्लेम पर करने के लिए। तो अभी इस प्याज की नोक लाल हो रही है। अब मैं इस पॉइंट पर इस पर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और ये थोड़ा बहुत उड़ेगा, लेकिन हमें इसको हाई फ्लेम पर ही इस तरीके से भून लेना है। देखिए आप देख सकते हैं। और इसको आधा मिनट भून लेने के बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर और टमाटर को भी इसी तरीके से हाई फ्लेम पर हमें भून लेना है। अब इस पॉइंट पर हमें गैस की फ्लेम लो करना होगी और इसको ढककर हमें टमाटर के पक जाने तक पकाना है। ये देखिए हमारे टमाटर जो है वो थोड़े से मुशी हो चुके हैं। तो अब हम यहाँ पर अब हमारे सभी पाउडर्ड मसाले एक एक करके डाल देंगे। तो सबसे पहले मैं डालूँगी धनिया पाउडर, उसके बाद हल्दी पाउडर, उसके बाद गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला पाउडर आप और कम डालकर लाल मिर्ची पाउडर डाल सकते हैं या उसकी जगह लाल मिर्ची पाउडर डाल सकते हैं। अब इस पॉइंट पर यहाँ पर हमें इसमें दूध डाल देना है। यहाँ पर मैं आधा कप दूध का इस्तेमाल और आधा कप पानी का इस्तेमाल करूँगी। आप चाहें तो इसको पूरा दूध में भी पका सकते हैं। अब यहाँ पर मैं डाल दूँगी आधा चमचा नमक। सेव में भी नमक होता है तो आपको उसके हिसाब से इसको एडजस्ट करना है। गैस की फ्लेम को हाई ही रखेंगे और इसको एक बॉईल आने का वेट करेंगे। अगर आप फ्रेश मिल्क नहीं यूज़ करना चाहते तो आप फ्रेश क्रीम आपके पास अवेलेबल होगा, वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं।
अब मैं इसमें आधा कप पानी डालकर इसको एक बॉयल आने का वेट करूँगी। टेस्ट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है अगर आप इसको मिल्क में पकाते हैं तो। ये देखिए इसमें बॉयल आ गया है। अब इस पॉइंट पर हम इसमें सेव ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम को लो करके इसको ढककर दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। अगर आपको इसकी प्रिपरेशन करके रखना है तो आप जब तक पानी डाल रहे हैं उस पॉइंट तक आप इसको प्रिपेयर करके रख सकते हैं और बिल्कुल खाने के टाइम आप इस पर सेव डालकर इसको दो मिनट लो फ्लेम पर कुक कर लीजिए तो आपकी सेव बनकर रेडी हो जाएगी। अब हम इसको सर्व कर लिए हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस रेसिपी को बिल्कुल ट्राई करके देखिए। ये ढाबा स्टाइल बिल्कुल बनकर रेडी होती है। आपको इस I am sure बहुत पसंद आएगी। Thank you friends.